hello friend तो आज हम लेके आए हैं आपके लिए बहुत ही यम्मी रेसिपी, जो कि हम बहुत ही कम चीज़ों से बनाएँगे एंड बहुत ही सरल तरीके से मैं आपको बताऊँगी बनाना। आप इजीली बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है ये। तो आज हम बनाएँगे aloo tikki. तो aloo tikki तो सभी की फेवरेट होती है और सभी को aloo tikki बहुत ज़्यादा पसंद होती है। तो इस समय aloo tikki खाने का बहुत ज़्यादा मन हो रहा था, तो हमने कहा क्यों ना आप लोगों के साथ भी शेयर किया जाए। तो aloo tikki बनाने के लिए हमने यहाँ पे आलू को बॉईल कर लिया है। जब आलू हमारा ठंडा हो जाएगा तब इसको छील लेंगे और छील के मैशर से अच्छे से इसको हम मैश कर लेंगे। तो हमें बहुत ज़्यादा ताम झाम करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही आसान तरीके से मैं आज आपको aloo tikki बनाना बताऊंगी। तो हम आलू को मैश कर लेते हैं इस तरह से। तो देखिए हमने आलूओं को बहुत ही अच्छे से मैश कर लिया है। तो आलू जब हमारे अच्छे से मैश हो जाएंगे तो इसमें हम कुछ सामान डाल देते हैं। देखिए हमने यहाँ पे डाला है प्याज जो बारीक काटा है, टमाटर बारीक काट के, और हमने हरी मिर्च बारीक काट के और डाल दिया यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर। तो इन सब चीज़ों को डालने से टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है टिकिया का। यहाँ हमने डाल दिया है चाट मसाला। तो चाट मसाला डालने से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है टिकिया का। और हमने डाल दिया अमचूर पाउडर। हम इसमें लास्ट में डाल देंगे धनिया पत्ता, जो कि टेस्ट को दो गुना कर देता है। आपको तो पता ही होगा कि धनिया पत्ता बहुत टेस्टी होता है। और नमक को हम सबसे लास्ट में ऐड करेंगे। यहाँ पे हमने डाला है सिंपली नमक जो हम सब्जी में ऐड करते हैं वो वाला एक चम्मच, और एक चम्मच हमने डाला है काला नमक। तो इससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है काला नमक डालने से। सारी चीज़ों को डाल के आलू को अच्छे से हम मैश कर लेते हैं। तो देखिए कितना बढ़िया से हमने सारी चीज़ों को मिला के अच्छे से आलूओं को मैश कर लिया है। तो इस इस तरह से टिक्कियाँ बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। आप चाहें तो इसमें कद्दूकस करके अदरक भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे नहीं डाला क्योंकि बच्चों को नहीं पसंद है। तो देखिए हम सारे आलूओं को अच्छे से मैश करने के बाद इसमें हम टिकिया बना लेते हैं। तो हाथों में थोड़ा सा हम ऑयल लगा लेंगे, तेल आप कोई सा भी तेल ले सकते हैं। और इस तरह से हम गोल गोल पतली पतली टिकिया बनाएंगे तो बहुत ही अच्छी बनेंगी, करारी करारी बहुत ही टेस्टी टिकिया बनके तैयार होंगी। तो इस तरह से आप लोग टिकिया बनाइए, यकीन मानिए बहुत टेस्टी बनती है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। और इस समय आप खाना कम खाने का मन करता है तो इस तरह की चीज़ें बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती भी हैं और खाने में बहुत ज़्यादा अच्छी लगती हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने तवे चढ़ा दिए। ये तवा रोटी वाला नॉर्मल तवा है, इस पे हम आज आपको टिकिया बना के दिखाएंगे। बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी और बहुत ही अच्छा टिकिया बनेगी। इसमें हमने ना तो अरारोट डाला है ना मैदा, कुछ भी ऐड नहीं किया है। सिंपल तरीके से बनाऊंगी, बहुत बढ़िया टिकिया बन के तैयार होती है। तो देखिए हम टिकिया को जब इस तरह से डाल देंगे तो पहले थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे तवे पर, फिर हम टिकिया को डालेंगे। फिर जब हल्की हल्की सी ब्राउन हो जाएगी टिक्किया एक तरफ से तो हम पलट देंगे। तो देखिए हमने सारी टिक्कियों को पलट दिया है, ब्राउन हो गई थी। जब इधर से भी थोड़ा थोड़ा ब्राउन हो जाएगी तो इसमें हम हल्का हल्का तेल डाल देंगे। हल्का हल्का तेल इसलिए नहीं डालेंगे क्योंकि हमारी टिक्कियाँ चिपकी हुई, इसलिए डालेंगे कि टेस्ट अच्छा आए। तो आप तेल अपने स्वाद के अनुसार जो खाते हैं उसको ले सकते हैं। तो देखिए हमारी दूसरी तरफ से टिक्कियाँ बहुत ही अच्छे से सेक चुकी है। तो हम सारी टिक्कियों को पलट देते हैं। तो देखिए कितनी करारी करारी देखने में ही कितनी लाजवाब लग रही है टिक्कियाँ, बहुत टेस्टी बनती है, बहुत टेस्टी लगती है। तो देखिए हमने सारी टिक्कियों को अच्छे से सेंक लिया है, कितनी बढ़िया हमारी टिक्कियाँ सेक के तैयार हुई है। तो फाइनली देखिए हमारी टिक्कियाँ बन चुकी है, बहुत ही टेस्टी बनी हुई है। तो आप लोग भी इंजॉय करिए चटनी के साथ, दही के साथ। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। प्यारा कमेंट ज़रूर करिएगा। बाय।